राजिस्थान वर्सेस डली का ये मैच और डली की टीम चूज करके खेलने वाले हैं हम इस गेम प्ले की वीडियो में और शुरुआत हो चुकिये इस मैच की स्केडियम है मुंबाई का और ग्रीन है पिच कंडिशन तो देखते हैं कैसा रहने वाला है ये आज का मैच और टॉस जो है वो हो चुका है और फैसले की घड़ी यहाँ पर आ चुकी है तो ये तो ये आज का मैच का हम टॉस हार चुके हैं और फॉर्मेट आज का बिल्कुल उल्टा हो चुका है तो देली की टीम हमने चूज की है तो अब बारी आ चुकी है यहाँ पर हमारे दोनों ओपनर्स चुनने की स्ट्राइकर एंड पर रहेंगे शेखर धवन और नॉन स्ट्राइकर एंड पर हमने रखा है शिम्रन हैटमा को और बोलिंग करने राजस्थान की टीम की तरफ से कौन आने वाला है कौन शुरुवात करने वाला है बोलिंग की वो देखते हैं और हमारी टीम की तरफ से दोनों ओपनर्स यहाँ पर शिक हर्दवन और शिम्रन हैटमायर आ चुके हैं शुरुवात कुछ एती ही और अगर वैसी फील्ड रही कि हमें लगेगा कि लॉफ्ट एड शॉट्स हम खेल सकते हैं तो तो बिल्कुल हम खेलेंगे और वैसे इस फील्ड में लॉफ्ट एड शॉट्स खेल सकते हैं वैसा तो हम लॉफ्ट एड शॉट्स खेल सकते हैं भी तो कोशिश तो भी यही रह करेंगे यहां पर तो लॉफ्टेट शॉट पीछे की तरफ लग सकता है कि काफी शॉट है यह बॉल और काफी उंचा लगाया है यह खुबसूरत सा छक्का और शिखर धवन ने लगा है यह चक्का डेली की टीम की चीर लीडर्स काफी ज्यादा खोश और चीर करती हुए अप काफी खराब समय पर यह बिकड़ गया क्योंकि अभी शुरुवात मिली दाई थी एक छक्का लगाया था शिखर धवन ने तीन बॉल पर साथ रन बनाकर वापस जाना पड़ा शिखर धवन को रिशब पन्त अब आए हैं लेफ्ट हैंड बैट्स में नमबर थी पर तो ओके यह स्ट्राइकर एंड पर हैं और पहली ही बॉल रिशब पन्त की जो की एक सिंगल के रूप में रंस आए और इसी सिंगल के साथ है सोवर में अभी तक के नौ रन आ चुके हैं एक विकेट के नुकसान पर यहाँ पर गली के फील्डर के उपर से शौट लगानी की कोशिश और विल्कुल वन बाउंस चौका मुलेगा शिमरन हैट मायर को तो यहाँ पर पहले ओवर की सनापती हो चुकी है 13 रंस आए इस पहले ओवर में एक विकेट के नुकसान पर और अब यह दूसरा ओवर शुरू होने जा रहा है तो एक चीज हम करेंगे कि यह दूसरा ओवर पिर और फिल करेंगे ओटो चब मूढ प्र जो जो तो उसकी फोड़ी सी भरपाई हो जाए इस ओवर में कुछ अच्छे रंस आ जाए यहाँ पर अभी तक के 17 रंस बना चुके हैं हम एक विकेट के नुकसान पर और यह दूसरा चौका इस ओवर का और इस ओवर की पहली ही दो बॉल पर रिशब पंत ने लगाया लगतार दो चौका और अगर यह आपने हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो पी आर आई डबल एन एस एच यह इंस्टाग्राम की आईडिया है तो वहाँ पर आप सर्च करके फॉलो कर सकते हैं और अगर सर्च नहीं करना तो फिर चैनल के अबाउट सेक्शन में जहाँ पर व्यूज लिखे रहते हैं वहीं पर इंस्टाग्राम का लिंक है तो वहाँ पर क्लिक करके और वहाँ से फॉलो कर सकते हैं फिलाल तो यहाँ पर विकेट जा चुका है रिशब पंत का और बैटिंग अभी तक की अच्छी चल रही थी दो लगातार चौके लगाये थे उन्होंने पर विकेट अप जा चुका है इस ओवरं में बचें हैं मात्र 3 इस ओवरं की मतलब आधी बॉलस की हाधा ओवर में हो चुके और अभी तक आथ radar अचुके हैं हैं सवर में और इस एक लगाये हुए चौके के साथ भी सहुआ के साथ यह रही रा रण और एक और चौका और अक्षर पटेल के बैश से निकले ये लगातार दो चौके पहले रिशा पंत ने दो चौका लगा फिर उसके बाद तो उनका विकेट चला गया पर अक्षर पटेर यहां पर और ये तीसरा और आखरी चौका इस ओवर का इस ओवर की समापती हो चुकी इस चौके के साथ और क्या खुबसूरती ओवर है मतलब 33 रंस पहले दो वर में डेली की टीम ने बना दिये दो विकेट के लिए ये काफी जादा खराद चीज है पर अगर रंस की हम बात करें तो मात्र पहली 12 बॉल में 33 रंस बना चुकी है डेली की टीम अब यहां समय हो चुका है 5 वर्स के आटो प्ले का और 28 रंस बना कर 16 बॉल्स पर शिम्रन हैट मायर का विकेट जा चुका है पर अक्षर पटेल जिन्होंने तीन लगातार चौके लगाए थे वो हैं अभी स्ट्राइकर एंड पर और फिर से की है एक चौके के साथ शुरुआत मतलब कमाल है यह और इस चौके के साथ शुरुआत हो चुकी इस ओवर की और इस ओवर में पहले चार रंस तो आ चुके हैं तो शुवात एक अच्छी हुई है तो इस ओवर में कोई बहुत जादा रिस्क लेने की ज़रत नहीं पड़ेगी और अब तो बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी क्योंकि एक छक्का भी लग चुका और पहली दो बॉल में ओवर की पहली दो बॉल में आ चुके हैं दस रन यहां पर सिर्फ एक डबल लेंगे हम कोई लॉफट एडिया कोई रिस्की शॉट्स खेलने की कोशिश भी नहीं करेंगे नॉर्मल एक शॉट हमने ओन साइड की और खेला और स्प्रिंट करके एक असानी के साथ ड बॉल में हो चुके हैं अठारा रन अक्षर पटेल पहुंच चुके हैं 45 रंस पर 19 बॉल्स और 45 रंस अरे रे बस जरा साइए बच गया वरना तो इस चखके के साथ पूरी होती इनकी अक्षर पटेल की हाफ सेंचुरी पर क्या कमाल की नोने इनिंग्स खेलिए 49 रंस पर प और छे चौके तीन चखके और क्या कमाल की निंग्स मतलब 252 के स्ट्राइक रेट के साथ और यह है हमारी टीम का भी तक का वैगन वील और मतलब जिस तरीके के हमने शॉट्स खेले जो सिंगल डबल या जो भी चौके चखके बाउंडरी के रूप में जो रंस हाएं हैं वो सारी चीज़ें और यहां पर अब समय हो चुका है एक और फाइब वर्स के आटो प्ले का तो 76 रंस पर पहुंच चुके अक्षर पटेल और 38 बाल्स पर 76 रंस कमाल है यह बिलकुल और लॉफ्ट एट शॉट अब एक और यहां पर रे रे यह तो टाइमिंग हमारी अच्छी पर जरा सा हम मिस्ट कर गए तो वो थोड़ी सी चीज़ खराब हो गई पर यह अगली ही बाल पर अमित मिश्टा के बारा बाल पर 16 रंग बना चुके अमित मिश्टा इस एक छक्के के साथ और क्या कमाल का यह ठक्का लगा मतलब अभी तक के जो जब से अक्षर पटेल आए हैं तब से हम और रिशापंत ने भी दो चौके लगाए तो तब से या एक छक्का जो सबसे पहला जो की शिखर धवर ने लगा था तो जितने भी रंस अभी तक आया है उसके बारे में जितनी तारीफ की जाए वो कम क्योंकि कितने कमाल के शॉर्ट्स और कितनी तेजी के सा रंस बने अभी तक ते और एको और छक्का लगा दिया अमित मिश्रा ने और इस छक्के के साथ 26 रंस पर पहुंच चुके अमित मिश्रा 14 बॉल पर और कमाल कीनिंग्स अभी तक दोनों प्लेयर में खेली है आक्शार पटेल ने तो बिलकुल कमाल 38 बॉल पर 76 रंस और एक चौका यहांपर और इस चौके के साथ 15 बॉल पर 30 रंस अमित मिश्रा कमाल कीनिंग्स और 11 बॉल पर 10 रंस पर थे और 15 बॉल पर 30 रंस मतलब यहां पर फिलाल हो चुका है strategic time out का समय तो इस strategic time out का 500 coins लगा कर चुके हैं skip तो autoplay का भी समय यहां पर फिलाल हो चुका है तो autoplay हम करेंगे यहां पर और 500 coins देखर करते हैं autoplay और उस autoplay के बाद अब 19 overs का match जो है वह हो चुका है एक over बचा है तो उस बचे हुए एक over को देखते हैं क्या कुछ रहने वाला है कैसा scene रहने वाला है और अमित मिश्रा 51 runs 26 balls पर और यह lockeded short point के फील्डर के उपर से one bounce और यह कमाल का खुशूरत चौका और एक बार फिर से cheer leaders काफी ज़्यदा खुश और अमित मिश्रा के बैट से शुरुआत कर दी उन्होंने इस over की एक चौके के साथ और क्या कमाल की यह ball की मतलब बाउंसर थी यह ball और जैसा कि आप वहाँ पर देख सकती कि जोफरार चरने भी ताली बजाई और वो ball थी काफी ज़्यदा थी और उस ball पर shot लगाना बहुत मुश्किल था क्योंकि वो काफी ज़्यदा एक तो height पर थी और कमाल की वो बाउंसर थी तो वैसी ball पर या तो फिर काफी ज़्यदा मतलब आगे हो के या काफी ज़्यदा पीछी हो के ball की line से और अपर कट लगाने की कोशिश की जा सकती थी पर फिलाल यहां पर 30 run बनाकर 15 तीस ball पर 59 run बनाकर विकेट जा चुका है अमित मिश्रा का और जोफरा अर्चर ने किया है उन्हें बोल्ड 8 चौके और 6 चौके और 3 चौके लगाकर विकेट गया है उनका और 15 और अबाड़ा लेफ्ट हैंड बैटसमेंड अब यह नए आए हैं तो मतलब अजस्ट अभी आए हैं तो अब यह देखते हैं कैसी शुरुआ करने वाले हैं पहली ball lofted shot और अच्छी carry कर रही है और बिलकुल carry की boundary के पार और कमाल का यह shot और जब से यह match हुआ है तब से हमने आज के इस gameplay की वीडियो में यह बात काफी बार बोली है कि कमाल का shot क्योंकि पहली ball और च्छका और दूसरी ball फिर चौका कगीस और अबाड़ा यह जितने भी players हैं सबने कमाल का performance दिया और काफी ज़ादा अच्छा यह match राइस इसी के साथ इस हमा हमारी टीम में दली की टीम में और अब राजस्थान की टीम को जीत के लिए चाहिए 236 runs तो संजू सैंसन राइट हैंड बैट्समन और डेविड मिलर लेफ्ट हैंड बैट्समन तो यह राइट हैंड लेफ्ट हैंड वाला combination इन दोनों ओपनर्स में यहाँ पर तो बरकरार ह है और हमारी तरफ से शुरुआत करेंगे उमेश यादव यह पहली बॉल और थोड़ी सी फुल लेंद की रखने की कोशिश और पहली बॉल स्लिप के फिल्डर के पास और कोई रन का चांस नहीं पहली बॉल पर तो यह पहली बॉल डॉट रही दूसरी बॉल भी थोड़ी स और एज लगा और स्लिप के फीलडर के पास वहां पर कैच गया और कमाल का ये कैच रहा और इसी एक कैच के साथ शिम्डन हैटमायर ने ये कैच पकड़ा उमेश यादव ने लिया ये विकेट और वसे असली के मैचस की अगर हम बात करें तो मैंने मतलब मैच देखा नहीं थ फिलाल यहां पर दूसरी तीसरी बॉल और ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ- पर फिलाल तो यहाँ पर विगेट का में काफी जादा चांस लग रहा है और संजू सैमसं थे राजस्थान की टीम की तरफ से उपनर और एज यहाँ पर देखते हैं लगाए की नहीं और बिलकुल लगा है और इसी एक उच के साथ यहाँ पर समाप्ती हो चुकी है एक और बै इस एक विकेट के साथ एज लगा और पीछे कोई गलती नहीं की विकेट की परने और कमाल का ये अभी तक का मैच गया जैसा कि शुरुआत के समय मतलब काफी जादा एक तो हमने रंस बनाए 20 ओवर के मैच में हमने 235 रंस बनाए और टारगेट हमने दे दिया 236 रंस का और प ओई रन नहीं इस ओवर में अभी तक के चार रं आय और दो बॉल ड़ रहे दो बॉल पर विकेट आया तो ये और काफी जद्धा अच्छा गया पांच बॉल हो चुकी हैं इस ओवर की और ये चछटवी बॉल और इस चछटवी बॉल के साथ ये पहला ओवर हो चुका है च दौनों बैट्समें आपस में हाँ देविड मिलर और बेन स्टोक्स ये दौनों बैट्समें आपस में सलाह मश्वरा करते हुए कि यहां से जो 236 रंच चेस करने हैं वो कैसे किया जाए फिलाल यहां पर हम करते हैं five worst का आटो प्ले और उसको देखते तो नहीं पूरा complete autoplay और Delhi won by 76 runs और इतने जादा रांस हमने बनाई थे 235 runs हमने बनाए थे और 236 runs का हमने target दिया था तो जीत तो बिल्कुल यहां से संभथ ही और होना ही बनता था अब हमारी टीम को 76 runs की जीत मिली है वो किसकी बदालों मिली है man of the match कौन होता है वो यहां पर देखते हैं और अक्षर पतेल man of the match has scored 86 runs और एक wicket भी लिया था इनो